रही मिलार राक्मान रएम ए असलाम अलेकुम वेलकम तो गौहर पॉबिश्चे इस हमना बिंत शेजाद Our motto is redefining the geography of education through digital resources for conceptual learning Dear teachers, आज के इस वीडियो लेसन में हम देखेंगे गौहर इंग्लिश बुक्टू का unit number 11 जो हमारे पास है computer ये हमारे पास एक poem है बट इसको पढ़ने से पहले हम सबसे पहले देखेंगे computers होते क्या है Computer हमारे पास हर वो machine है जो इनसान की help करने के लिए बनाई जाती है हम से data लेती है उसको manipulate करती है process करती है और हम एक final result show करती है तो आईए चलते हैं reading की तरफ Dear teachers and dear students जैसे क्या आपको screen पर नजर आ रहा है page 112 का computer Reading starts करते हैं Computer, computer You have so many parts There are big ones and small ones And one that make you start The monitor is the top part Which might look like a TV It shows everything in color So that you can see The keyboard lets you input letter and numbers alike So that you can type great stories and poems if you like जी आप चलते हैं इसकी उर्दू translation की तरफ Computer, computer आपके बहुत सारे हिस्से हैं बड़े और छोटे और एक जो आपको शुरू करता है Monitor उपर वाला हिस्सा है जो किसी TV की तरहां लग सकता है ये रंग में हर चीज़ को जाहर करता है ताके आप देख सकें Keyboard आपको input देता है खतूत और नमबर एक जैसे ताके आप उमदा टाइप कर सकें अगर पसंद है तो कहानिया और नजमे जी अब देखते हैं इसकी Glossary जैसे कि Alike Alike में हमारे पास है आपके पास वो वाले words जो कि Similar way में आते हैं Monitor वो Output Device और वो Information आपके पास है जो कि आपको Display करवाएगी Then आपके पास Let, Allow करना Input आपके पास है Data को Computer के अंदर डालना Dear Teachers and Dear Students यह था हमारा आज का वीडियो लेसन अब इंशाला एक नए वीडियो लेसन के साथ हम पेर मिलेंगे तब तक के लिए Allah हाफिज